जब भी किसी के पास में पैसा आता है तो डर और लालच भी आता ही है यह बहुत नौर्मली चीज़ अमीर कौन होता है अमीर वो होता है जो अपनी सोच से होता है वह यह सोच सकता है कि पैसे को कैसे यूज किया जाए उसे कहां इंवेश्ट किया जाए और इसे कैसे बनाया ज क्योंकि पैसे से दूर रहना भी उतना ही बड़ा पागलपन है जितना कि पैसे के पीछे भागना मुसीवत की घड़ी में या पैसे ना होने की घड़ी में करीबी की हालत में ज्यादा दर लोग यह नहीं जानते कि वो अपने दिमाग से सोचे या फिर दिल से क्योंकि भावन आएं आपकी ही रहेंगी पर मुसीवत के वक्त दिल से नहीं दिमाग से सोचना भी आना चाहिए